आज हम बनाएंगे बहुत सिंपल सी रेस्पी जीरा आलो तो इसके लिए मैंने 2 kg पोटेटो को बॉइल कर लिया है और अब हम इसके छिलके निकाल लेंगे और इसे पीसिज में कट करेंगे आपको किस साइज के पीसिज में कट करना है वो तोटली आप पर डिपेंड करता है लेकिन मैंने इस साइज के पीसिज में कट किया है क्योंकि जब हम इसे मिक्स करेंगे तो थोड़े से पोटेटो हमारे मैश भी होंगे इसलिए मैंने बड़ा साइज कट किया है, इसी तरह हम सारे पटैटो के छिलके निकाल कर इसे पीसिस में कट कर लेंगे, ये इस तरह से सारे पटैटो समने कट कर लिए हैं, तो अब हम तड़का लगाएंगे, उसके लिए मैंने 2 टेबल स्पून ओयल एक कढ़ाई में गरम करा, आप यहां मस्टर्ड ओयल भी ले सकते हो, उसमें जादा अच्छे बनेंगे, और इसमें 1 टेबल स्पून हम जीरा एड़ करेंगे, जीरा के कौंटिटी थोड़ी जादा ही जाएगी, जीरा एड़ करने के बाद हम इसमें 1 टेबल स्पून कसूरी मेथी एड़ करेंगे, और 1 टी स्पून अजवाइन एड़ करेंगे, क्योंकि अजवाइन स्टमक के लिए अच्छी होती है, आप यहां पर अजवाइन की जगा हिंग भी एड़ कर सकते हो, और इसे थोड़ा भ करके इसे 30 सेकिंड के लिए कुक करेंगे, और हमारे पटैटोस इसमें एड़ करके इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, मिक्स करते टाइम हम इसे पटैटोस को थोड़ा थोड़ा मैश करते रहेंगे, जिससे की पटैटोस का टेस्ट और भी अच्छा आएगा, इस तरह से मैश करते करते हम mix करेंगे हमें पूरी तरह से potatoes को mash नहीं करना है pieces में ही रखना है लिकिन कुछ हम लोग बीच बीच में इस तरह से mash करेंगे ये अच्छे से हमने mash कर लिया है और ये देखिए नीचे कड़ाई में हमारे बिलकुल भी oil नहीं है इसमें जादा oil का यूज नहीं करना है ये आलू थोड़े चटपटे होते हैं तो इसलिए हम इसमें वन टेबल स्पून के करीब चाट मसाला एड़ करेंगे और इसे अच्छे से mix कर लेंगे और वन टी स्पून गरम मसाला डाल कर इसे mix कर लेंगे अभी हमारे पटेटोस गरम भी हो गए है और अच्छे से mix भी हो गए है तो ये हमारे जीरा आलू रेड़ी है आप इसे परांठा या पूरी किसी की साथ भी सर्फ कर सकते हैं ताइंक यू